वेलकम तो यो चैनल वेजिक स्वीस किंग सेंसर परस्ट आफ हाल आइड डिसकस अबाउट आपजेक्टीक एसंस पाइब लाश टेंथ फर्स्ट चैप्शर से जो कैसें पूटप किये गए हैं उनका यह करके हम एंसर जो है देखते हैं फर्स्ट कैसें से हैं रेनिन का स्राव कहां होता है आपको पता है कि रेनिन प्रोटीन पासक एंजाइम है इसका जो स्राव होता है वह आमासेल होता है कहां होता है आमासेल होत इसी प्रकार से दूसरा क्रेस्टन्स आप देखेंगे दूसरे क्रेस्टन में कौन से एंजयाइन प्रोटीन पाखक है इस पेसल रूप के आपको इसमें प्रोटीन में देखना और से तो इसमें टायलीन, प्रोटीन का पाजिन करता है यही तीनों प्रोटीन का पाजिन करते हैं और बाकी इन में से कोई नहीं यह भी आपका गलत है इसी प्रकार से आप तीसरे कैसंस में पोसकी प्रक्रमों में उर्जा मुद्रा है कहनेकशक पर है पोसिका में जो उर्जा का निर्मार होता है किस रूप में होता है मार माइटोकार्णिया में होता है लेकिन किस रूप में होता है कैसन या फूच आ है स्मर्ण दूसरे आपशन में ATP है एडनोसीन ट्राइफसिट तो ATP के रूप में ऊर्ण स्मर्ण होता यही ATP उर्जर मुद्र है इस प्रकार से आपका दूसरा आपसंद करेक्ट है और तीसरा चौथा यह दोनों के लगत है इसी प्रकार हम चौथे क्रेसंस के आते हैं ATP तथा यहनेडीपी इंटी टूयज का निर्मार होता है आप क्रेसंस को ध्यांस देखिएगा ख्लोरे प्लाश्ट में , प्लांट मेhrा it अब को प्लांट में है उसकी लिए प्लांट में होती फोंती है उसके लाइट olmaz skरन होता जो सेके डिएक्छन होता है ऑन जो लाइट रेक्षण होता है उसका इतोद ंपाद होता है वही ATP तथा यह दिने DP इंटुटुएज के रूप में होता है तो इस प्रकाश से यह दूसरा आपसनापका करेक्ट है और तीसरा चौथा आपसनापका गलत है इसी प्रकाश से हम अगले questions पर आते हैं वह पाच्वा questions पाचन छेत में भोजन के साथ मिलने वाले पहले enzyme का नाम क्या है बहुत केरफुल हो के question देखिएगा पाचन के छेत में भोजन के साथ मिलने वाला पहले enzyme का नाम है जर्ली आप देखेंगे तो मुख के अंदर टाइलिंग नमकेंजरी मिलता है लेकिन यहां पर टाइलिंग कोई आपसन नहीं दिया गया है इसलिए जब भोजपदा मुख कुहा से ग्रसनी आमासे से होते हुए आमासे में पहुंचता है तो सबसे पहले प्यप्सिन मिलता उसके साथ तो फर्ष्ट आपसना पर करेक्ट है बाकी तीनों गलत है इस प्रकासे हम अगले questions काते हैं छठा question है मचली के हिर्दे में कोष्टों की संख्या होती है इस जिसमें चैम्बर्स आपको देखना है उसमें मचली के हिर्दे में मुख कि रूप से दो चैम्बर्स होते है जिसमें एक आलिंद होता है और एक निले होता है तो आपका जो आपसन परेक्ट है वह भी सही है बाकी 1 ए और C और D यह आपसना गलत है इसी प्रकास से हम अगले कैसें सब्सक्राइब में मानों के आहारनाल के विभिन भागों का सही क्रम है इसमें सीरियल आपको देखना से और पीछ ना होने पाए इसमें सबसे पहले हम भोज बदार्थों को मुख की सहायता से आहारनाल के अंदर लेते हैं तो मुख तो आपका परेक्ट है इसके गरितियेत की त्वारा आमासे और फार आपका है इसका है, आमासे का आज बड़ी हारत है, इसके बाद बड़ी आथ होता है है पर जतकर छोटी आप आद कर देखते तो चौथा आपसन आपका सही है, अब हम अगले questions पाते हैं, आठवा questions है, आठवे questions में लसीका में नहीं पायते हैं, लसीका सबसे पहले तो आपको जाना लसीका क्या होता है, आप theory class में पढ़े होंगे, लसीका रुधिर का च्छना हुआ अद्रब्य होता है, जिसमें WBC सब आर, WBC नहीं पायता है, तो जनलीव आपको पहला आपसन मिल जा रहा है, लाल मुधिर कड़ी का नहीं पायता है, तो इस प्रकास से पहला आपका आपसन सही है, बाकि तीनों गलत है, इसी प्रकास से हम अगले questions पाते हैं, जो कि नवा questions है, मनुष्ट में दुध गरंतियां किसकी रूपान कृतर रशना है, जनली आपको पता है, थियोरी क्लास में पढ़ भी चुके होंगे, कि जो तची गरंतियां है, स्वेत गरंतियां है, लार गरंतियां है, जठर गरंतियां, इन चारों आपसन में से जो दुध दुध गरंतियां होती है, वह इस प्रकास से त जठर रस स्रावित होता है जठर रस जनली आपको पता है कि यह जठर ब्रंधियों स्राइद होता है और जठर ब्रंधि पाई गायाती है आमासे पायाती है तिसमें अग्रा से होता नहीं है पित्ता से होता नहीं है तीसरे आपसंद पर है आमासे आमासे में जठर ब्रंधि प प्रचा किये थे कि अस्तंधारियों के लार में जो पाय जाने वाला एंजाइन उसका नाम टायलिन यह टायलिन करता क्या है यह मंद को सरक्रा में बदलने का कार करता है जो की इस प्रकास हम अगले करिशन पाते हैं कि मंद को सरक्रा में बदलने का कार कार का सिक है जिस प्रकास caves कि तीन हो अगले कैसिन पाते हैं कि इसंग क्रख Khan को कहते हैं उसमें संकूचन की प्रत्या हो अनेच्छिक पेशिव हनती यह आपका तीसरा option परेक्टर, बागी जोथा गलतु किसी प्रकास हम अगले कैसंस पाते हैं, लसीका में नहीं पायते हैं, अभी है कैसंस किया है, देखते हैं लसीका में RBC इसी नहीं पायते हैं जिसको आप red blood conscience से अल्लाल मुदिर कड़िका कहते हैं यह नहीं पायते हैं बाकि जो है WBCU पसित होते हैं इसी प्रकास अंगला सभागमो मेनो मेटर नाते हैं से मापते हैं जनली आपको द fantasy अरुधिल दाब को मापभियाता है देखते हैं और बाके एक आप tusum को मापने के लिए यूज़ किँAYता है और इसमें रुधिर्दाग मापने के लिए इस फैग्मो मैनमीटर का प्रियोग कियाता है। इस प्रकास से आपका पहला आपसे सही है। रुधिर्दाग इसी प्रकास से में अगले questions पाते हैं। सुलामा questions हैं। त्री वलन कपाट के बीच में होता है। काने के दाथ पर यहा है consistent location आपको देखना है। यह यह दाहिने आलिद और Danहिने निले के भी शुपायता है। यह हैं दाहिने आलिद और दाहिने निले सहीत हैं। प्रकास बहिए शुमने के बीच मात दिया है। तेकि आप help PR बोट क्सवेकर पाते हैं। ट्राइक अस्पिडवाल यहरत दाहिने आलिंद और दाहिने निले पायते हैं यह आपका थरड़ आपसोस करें इसी प्रकास हम अगले कैसेस बाते हैं मनुष में लार ग्रंथियों की संख्या होती है आपको पता है कि मंदु修स में जो पाये पन сцен डारी ग्रंथियां होती ही वह थीन प्रकार की होती है और वह पियर्डम होती है जोड़े भूती दमी मतलब टीन जोड़ी होती है और तीनों का नाम भी आपको पता होगा ग्ले है इसे प्रकार से अगले ग्रेसंस पाते ही थ्न Quebec फाइरा वोजन का न्यमार्व होता है आपको पता है कि पौधों में प्रकास अंसलेशन की प्रक्रिया होती है पत्तियों में संपन होती है क्योंकि पत्तियों में पढ़हरिम बायते हैं वह पढ़हरिम क्या करता है सनलाइट को एब्जार करने में महत्पुल भूमिक्या भाता है यह जो पधरिम होता है को sunlight को एकजार करके प्रकास craünden की प्रक्रिया को शंपन करते हैं तो इस से आप का दूसरा। अब हम आते हैं अगले प्रक्रण द्वारा वाई को सुध्ध करते हैं अब इसमें प्रक्रिया आपको देखनी है कि पादकों में कौन सी प्रक्रिया के द्वारा वाई का सुध्धी करण होता है जिसमें आपसंस आपका पी प्रकास संसलेशन द्वारा क्यों कि आपको पता है कि प्रकास संसिलेशन के फंसरूप आक्सिजिन गैस लुक्त होती है जो वातरण में आक्सिजिन के बैलेंस को बिल मेंटेल बनाएगा इसमें आपका सेकेंड आपसन तरिक्त है अब इसी प्रकास से हम 20 में कैसेंस पाते हैं जल का संबहन होता है कि जल का जो संबहन पादकों में होता है वह जाइलम के द्वारा होता है वैस्कुल बेंड़क पढ़े होंके जाइलम जो होता है यह जल और खनी लवड को पौधों के जड़ों द्वारा आउस्वक्षित करकी पौधों के समस्त्र पोशिकाओं तक पहुंचाने का पार्ट कर कि यह जो अपोंका है वहां के और ले लीजे다 है अब हम अगले कैसेंस का आते ही अगला कैसेंस हैं आपका इट्वेस्वां है वास्पों सरय। का महत्त्व है वास्पों सरञ्ण के बारे पहले समझेजिए कि पारद्वों के रुवाई भी भात जल के वास्पित होने के प्रक्रिय होती है वास्प सवजन होती है इसमें आप आपसंद देख लीजी पौधर के भाईवी भागों तक जल पहुशना यह तो प्रापर उसे जल का संभण हो गया यह तो नहीं हो सकता है दूसरा है अत्रिक्त जल को त्यागने वत ताप के नीमन जो गयसों का आदान प्रदान होता है इसमें इस प्रसलूप से आपको यह चारों आपसन में से चूज़ करना है कि कौन से पार्ट के द्वारा गैसों के आदान पतान की तरग्विया शंपन होती है इसमें आपसन फस्ट आप एक रद्धेर रंत्रों के द्वारा यह करेक्ट आपका यह पत्तियों में पायते हैं और रिपीड़न से प्रक्रम द्वारा वाय को सुझ्द करते हैं यह अभी प्रकास नसलेशन को आपकेशल का रक्षियन गैस निखलते हैं और भी वात्नाट में उपसे विप्रगार के ऐस्ट के बैलेस को बेलमेंटेल बना रहते हैं जिससे वाई सुद्ध गुरुतार है विप्रगा से बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक पढ़ते रहें मैनत करते रहें All the very very best